सभी के सपोर्ट से ही मेरा चैनल जो है आ हो गया था। रात में आंखें तो इसकी खुल ही नहीं रही थी, आंखें बंद है। मुझे बहुत रोना आने लगा कि अब मैं क्या करूं, कैसे चुप। जितना भी खुशी था ना उनको आने का वो सब ख़त्म हो गया। और मैं हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। आज मैं आप सभी से बातें करने के लिए आई हूँ। आज थोड़ा सा टाइम मिला हुआ है तो मैंने सोचा कि चलिए जो भी क्वेश्चन है आप सबके जिसका मैं रिप्लाई नहीं दे पाती हूँ ब्लॉग में, तो वो सारा जो है आज मैं क्लियर कर दूँ। तो सबसे पहले मैं अपना जो मेरी बात है वो मैं आप सबके सामने रखना चाहती हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका, आप लोग मेरे साथ बने हैं, इस तरह से मुझे सपोर्ट कर रहे हैं, इसलिए आप सभी के सपोर्ट से ही मेरा चैनल जो है आगे बढ़ रहा है। मुझे थोड़ी हिम्मत मिल रही है। हाँ, थोड़े बहुत व्यूज़ जो हैं ऊपर नीचे हो रहे हैं, तो बस आप लोगों का जो सपोर्ट है उसकी वजह से मुझे थोड़ी हिम्मत मिल रही है और मैं जो हूँ रेगुलर अभी बनी हुई हूँ। तो आप लोग बस ऐसे ही अपना सपोर्ट बनाए रखिएगा। बहुत जल्द मेरा चैनल जो है मोनेटाइज हो जाएगा अगर आप सबका इस तरह से सपोर्ट बना रहा तो। बस यही मुझे मतलब आप लोगों से कहना था। तो बस कुछ ही घंटे और मतलब लगभग समझिए कि अभी एक दो महीने में जो है चैनल मोनेटाइज हो जाएगा अगर ऐसे भी चलता रहा तो। तो बस उम्मीद है कि आप लोग ऐसे ही बने रहिएगा मेरे साथ। और मेरी एक सोनी सिस्टर हैं, तो उनका कमेंट आया था शायद कल या परसों के ब्लॉग में कि दीदी आपके यहाँ कर्मा होता है कि नहीं बताइएगा। तो आ, हम लोग झारखंड से हैं और हमारे झारखंड में जो कर्मा है ना वो सबसे फेमस है। हमारे झारखंड में ज़्यादातर लोग जो है वो आदिवासी हैं और वहाँ का ये बहुत ही फेमस एक तरह से मतलब समझिए त्यौहार है। हम लोगों के यहाँ भी होता है लेकिन हम लोग उतने अच्छे से नहीं मना पाते जैसे और लोग मनाते हैं। तो मैं जब पहले किया करती थी, शादी के बाद मैंने एक दो साल किया, उसके बाद फिर ना मैंने छोड़ दिया। मेरी दीदी हैं जो अभी भी करती है लेकिन मैं छोड़ दी क्योंकि हो नहीं पाता था, जब भाई लोग के पास नहीं जा पाती थी प्रसाद खिलाने के लिए तो फिर होता था कि छोड़ो, जा ही नहीं पा रही हूँ तो क्यों करूँ। तो इस वजह से ना और भी कुछ चीज़ें थी जिस वजह से छूट गया तो छूट ही गया, मैंने फिर से स्टार्ट नहीं किया है। लेकिन हाँ, कर्मा हमारे यहाँ का बहुत बड़ा त्यौहार है और मुझे लगता है कि झारखंड में, बिहार में, यूपी में भी शायद ये होता है, लेकिन झारखंड में बहुत ही धूमधाम से होता है। और हमारी अनामिका सिस्टर जो कि उन्होंने पूछा था कि दीदी आपके यहाँ और मेरे यहाँ की चीज़ें जो हैं बहुत मिलती है, तो बात सही है। यूपी, बिहार, झारखंड ये तीन जगह ऐसे हैं जो कि मतलब आपस में बहुत चीज़ें जो हैं मिलती जुलती हैं। तो जैसे हमारी सोनी जी हैं जो वो बिहार से हैं और अनामिका जी यूपी से हैं, मैं झारखंड से हूँ। तो सही है कि बहुत चीज़ें जो हैं मिलती है। तो उन्होंने पूछा था कि दीदी आपके यहाँ गन्ने की खेती होती है क्या? तो बहन <laughs> मेरे यहाँ तो नहीं होती, क्योंकि मेरा जो गांव है, मेरा मायका, वहाँ पे ना वो शहर से ज़्यादा सटा हुआ है, तो खेती बाड़ी कम ही होती है और होती भी है तो मेरे मम्मी पापा नहीं कर पाते हैं। थोड़े बहुत जो घर के पास है खेत उसी में होता है, मतलब उसमें खेती होती है, तो गन्ने की खेती नहीं होती। मेरी एक बुआ है जो कि मेरी अपनी बुआ है, तो उसके यहाँ पे गन्ने की खेती होती है, वो गुड़ भी बनाती हैं। तो जब गुड़ बनाती है ना तो उसमें एक गुड़ होता है, उसको रवा वाला गुड़ बोलते हैं या क्या बोलते हैं, वो मेरा या मेरी दीदी का, हम दोनों का फेवरेट है, बहुत मन से खाते हैं हम लोग दोनों, स्पेशल बोल के मंगाया करते थे। जब अच्छा गन्ना नहीं होता था ना तो गुड़ कम हो जाता था, तो भी हम लोग दीदी से बोलते, मतलब अपनी बुआ से बोलते थे कि जब आसपास के लोग के यहाँ होता था ना, उन लोग से बोलते थे कि उन लोग से मांग के ला देना, ख़रीद के ला देना, लेकिन ला देना। तो होती है हमारे मतलब जैसे हमारा जो है ना स्टेट, तो होता है, लेकिन हमारे यहाँ नहीं होता है। तो क्लियर हो गया आप दोनों का जो था। और शायद एक दो क्वेश्चन और था, याद भी नहीं रहता मुझे, भूल जाती हूँ, और भूल जाती हूँ तो आप लोग प्लीज़ फिर से ना आप लोग कमेंट कर दिया कीजिए, मुझे याद दिला दिया कीजिए, क्योंकि मैं थोड़ी सी भुलक्कड़ हूँ, एक दो दिन हो जाते हैं तो मैं भूल जाती हूँ। तो आज के लिए बस क्वेश्चन को इतना ही रखते हैं, नहीं तो फिर मेरा जो बाकी का काम है वो रुक जाएगा। फ़िलहाल आज मेरे हस्बैंड आने वाले हैं, तो अभी तो मैंने सुबह से सारा काम वाम कर लिया है, अभी मैंने लंच किया, लंच अब मैं जा रही हूँ बनाने के लिए, अभी दही बड़े बनाऊँगी। और क्योंकि ना उनको भी वहाँ खाने पीने की बहुत दिक्कत हुई है, बस किसी तरह से दिन जो है उन्होंने निकाला है, तो मैं सोच रही हूँ कि कुछ अच्छा सा बना दूँ ताकि आएँ तो खाने के बाद मन जो है फ्रेश हो जाए। तो दही बड़े बना के और छोले बना दूँगी, और साथ में मैं चावल बना दूँगी, क्योंकि चावल चावल खा लेंगे तो थोड़ा अच्छा लगेगा, फ्रेश लगता है चावल खाने से। मैंने तो पहले सोचा था कि पुलाव बनाऊँ, लेकिन फिर उन्होंने बोला कि कुछ भी फ्राई वाला मत बनाना, प्लेन चावल बना देना। तो बस वही अभी मैं जाके बनाऊंगी। और मैं बाहर में बात कर रही हूँ आप लोगों से इसलिए क्योंकि मैं सोची बैठ के बात करूँगी, लेकिन ये जो है ना, ये शैतान लड़की, ये बार बार ला ला के कैमरे के पास इतना डिस्टर्ब कर रही थी कि मैं क्या ही बताऊँ। तो चलिए, इसीलिए मैं पीछे के साइड में आई हूँ, उस तरफ आगे के साइड में थोड़ा सा ना दिक्कत होता है। और चलिए अब मैं काम कर लेती हूँ, बातें हो गई। और भी कुछ क्वेश्चन है आप लोगों के तो ज़रूर से बताइए।
और अभी मैं लग गई हूँ यहाँ पे बनाने के लिए दही बड़े। तो दाल मैं ना पीस के रख दी थी और अभी का जो टाइम हो रहा है वो लगभग साढ़े तीन बज रहा था। तो दही बड़े ना पहले ही बना के रखना पड़ता है, नहीं तो फिर ना वो फूलने में भी टाइम लेता है। तो मैंने सोचा कि चलो इसको बना करके रख देती हूँ और उसके बाद फिर शाम को थोड़ा सा घूमने के लिए लेकर के जाऊँगी कुहू को। तो यहाँ पे दाल पीस लिया था, दाल को अच्छे से मैंने फेंट लिया है, तेल भी गर्म हो गया है, चेक कर लेती हूँ। उसके बाद मैं इसमें सारे दही बड़े जो हैं उसको फ्राई कर लूँगी। दही मैंने रात में जमाया था, अभी दूध भी ना काफ़ी बच जा रहा है, हस्बैंड नहीं थे तो कुहू एक आध बार पीती है तो पीती है, नहीं तो सारा दूध जो है वो ऐसे ही रह जाता है। और मुझे आदत नहीं है ना तो मैं भी नहीं पीती हूँ, दही ही जमा देती हूँ। तो वही दही बहुत सारा बचा हुआ था।
तो मैंने सोचा चलो दही बड़े बना देती हूँ तो अच्छा रहेगा, थोड़ा सा ना फ्रेश लगता है दही बड़े खाओ अगर माइंड ख़राब हो या फिर थका हरा लगे ना तो फ्रेश लगता है अगर आप दही बड़े खाते हैं तो, या चटपटी कोई भी चीज़ खाने से तो फ्रेश लगता ही है। तो यहाँ पे मैंने देखिए डाल दिया है और आज थोड़ा सा ना मैंने दरदरा ही पीसा है दाल को, देखती हूँ कैसा बनता है। हमेशा मैं ना फाइन एकदम जो होता है ना वो बना लेती थी, लेकिन इस बार मैंने थोड़ा सा दरदरा पीस के ना मैंने सोचा बनाने के लिए। तो अच्छे से तो फूल रहे थे, लेकिन अब पता नहीं जब ये दही में जाएंगे तो अच्छे से मतलब दही को सोखते हैं नहीं सोखते हैं। मैं ऐसे बनाई नहीं हूँ कभी, हमेशा मैंने ना जैसे फाइन ही मतलब एकदम जो होता है ना पतला वाला वैसे ही पीस के बनाया है। पहली बार ऐसे आज बना रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने दही को भी अच्छे से फेंट लिया है और रख दिया है ढक करके। इधर मेरा बड़े जो है वो भी फ्राई हो रहा है और कुहू देखने के लिए बार बार आ रही थी, मम्मी क्या बना रही हो क्या बना रही हूँ। तो फिर यहाँ पे से इसकी नज़र जो है ना पड़ गई, तो इसको ना ये अच्छा लगता है, बड़े खाती है ये बिना दही के ही। तो मैंने यहाँ निकाल के इसको मैंने दिया भी था दो ठो ताकि वो खा ले। दही में जाने के बाद ना वो खाती ही नहीं, वो बोलती है बहुत खट्टा लगता है, तो ऐसे ही ये खा लेती है। तो यहाँ पे देखिए एक बार का निकाल लिया है, दूसरी बार वाला भी डाल दिया है। थोड़ा ज़्यादा ही हो गया था, मैंने सोचा था इतना नहीं होगा, लेकिन बहुत ही ज़्यादा हो गया क्योंकि दो ही लोग हैं और दो लोग के लिए मतलब एक बार खा लीजिए एक टाइम तो ठीक है, दूसरे टाइम तक ना फिर खट्टा हो जाता है। तो फिर भी ज़्यादा हो गया था, देखती हूँ कितना बनता है और कैसे कैसे ख़त्म होता है। यहाँ पर दही को भी मैंने फेंट लिया था, यहाँ मसाले डाल दे रही हूँ। यहाँ दही में जो भी मतलब मसाले तो मैं पहले से ही रेडी करके रखती हूँ ताकि जब भी मन हो मुझे दही बड़े खाने का तो आराम से बना लूँ, झंझट ना लगे ज़्यादा बनाने में। तो यहाँ सारे मसाले और बड़े को डाल दिया है मैंने दही में। अब इसको आधे घंटे या एक घंटे में तो आराम से ये जो है दही को सोख लेंगे बड़े। उसके बाद हम लोग चले गए थे घूमने के लिए और घूम कर उधर से आने में लगभग ना छः सवा छः हो गया था। और कुहू घर आने को खोज नहीं रही थी, इस वजह से बहुत ज़्यादा रोई है और उसको सुलाने में भी टाइम गया। फिर जा कर के मैंने ना दिया दिखाया है, तो ज़्यादा ही टाइम मतलब लेट से मैंने दिया दिखाया। और यहाँ पे देखिए इसको सुला दिया है मैंने। जब तक ये इधर सोई हुई है तब तक यहाँ पर मैं बना ले रही हूँ छोले। हस्बैंड को कॉल करके पूछा था तो वो मतलब ना उतरने ही वाले हैं, मतलब जब अभी मैं बना रही हूँ ना तो इतना टाइम हो मतलब सा, सात बज चुका था और साढ़े सात बजे उनको उतरना था, पहुँच जाते वो स्टेशन। तो फिर मैंने पूछा तो बोले तो चलो, मैंने सोचा चलो बना करके और जल्दी से फ्री हो जाती हूँ मैं। तो यहाँ पे मैंने प्याज डाल दिया है, मसाले भी पीस के रख ली हूँ। चावल मुझे प्लेन वाला बनाना है तो चावल मैं थोड़ा लेट से ही बनाऊंगी, पहले सब्जी बना ले रही हूँ क्योंकि चावल में ज़्यादा झंझट है नहीं, फिर कहीं कुहू उठ गई तो फिर से ना बनाने नहीं देगी। और यहाँ पर देखिए प्याज भी अच्छे से भून गया है, तो मसाला और टमाटर सारा कुछ भून लूँगी डाल के। मैंने छोले पहले से ही ना बॉईल करके रख दिया है। और फाइनली चार पाँच दिनों के बाद ना आज मैं बैठी हूँ खाना बनाने के लिए शाम के टाइम में, नहीं तो ऐसे हो रहा था दोपहर में बना रही थी और वही दोपहर में भी खा रही थी और सुबह भी हो जा शाम को भी हो जा रहा था। तो आज आना है हस्बैंड को, तो फिर मैं ना आज दोपहर में भी मैंने ना बनाया नहीं था, सुबह में ही मैं बनाई थी वो जो मूंग दाल वाले चीले बनाती हूँ ना वही वाला।
तो वही वाला भी मैंने दोपहर में ही खाया था, क्योंकि फिर रात में मुझे चावल खाना था, तो दोपहर में भी चावल खाती तो फिर ना अच्छा नहीं रहता रात में भी और दोपहर में भी, इसीलिए मैंने ना चीला ही बना के एक्स्ट्रा रख लिया था और दोपहर में वही मैंने खाया था। तो यहाँ पर देखिए मसाले टमाटर वगैरह सारा कुछ डाल दिया है मैंने, साथ में नमक भी डाल दिया है। अच्छे से भुन जाए मसाले, इस तरह से देखिए सारा जो है ना मसाले में से तेल बाहर निकलने लगा है। बहुत अच्छे से मसाले जो है भूनने लगे थे। और जैसे मैं मसाला बीच में भून रही थी, कुहू उठ गई थी और फिर से उसका रोना शुरू हो गया था। तो मैं ऐसे ही लो फ्लेम पे करके और चली गई थी।
चलो उठो, चलो उठो, चलो ना, तो जाना है ना, तो नहीं जाओगी? नहीं जाना है? चलो चलो उठो, चलो चलो चलो, मम्मी चल रहे हैं, चलो उठ जा उठ जा, चलो।
और फिर पता नहीं उसको क्या हो गया है, चुप होने का नाम ही नहीं ले रही है, बोल रही है चलो घूमने के लिए। और इतना रात हो गया, कहाँ लेकर जाऊँ मैं इसको घूमने के लिए। और आने का भी टाइम हो गया है हस्बैंड का, तो खाना भी बनाना है, क्योंकि फिर ना वो आएंगे जैसे बारह बजे से पहले ही उन्होंने खाना खाया है दोपहर के बारह बजे, तो भूख भी लगी होगी। तो मैं यहाँ पे सोच रही हूँ कि जल्दी से बना लूँ खाना ताकि आएँ तो फिर वो नहा धो करके ना खाना खा लें। लेकिन इसको पता नहीं घूमने का रट आज क्यों लगा हुआ है, इतना रात को घूमने के लिए बोल रही है, जबकि ये कभी भी रात में ना घूमने के लिए मतलब बाहर जाने को तो खोजती ही नहीं है। इसको ना अंधेरे से बहुत डर लगता है।
गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज हो चुकी है नेक्स्ट डे मॉर्निंग और मैं रात में जो भी वीडियो शूट कर रही थी ना, मुझे वहीं पे छोड़ना पड़ा आधा अधूरा, क्योंकि रात में कुछ ऐसा हो गया ना, कुहू को तो आप लोगों ने देखा ही था कितना ज़्यादा रो रही थी। तो अचानक से जो वो रोना शुरू की, हम लोग घूमने के लिए गए हुए थे, बहुत हवा चल रही है, शायद साउंड थोड़ा आप लोगों को कम आए। और हम लोग घूमने के लिए निकले हुए थे कल शाम को, तो घूम के जैसे ही जैसे रात हो गया था आने में, तो उधर से घूम के आने में ना लगभग छः बजने वाला ही था, तो अंधेरा हो जा रहा है अभी बहुत जल्दी, तो पूरा अंधेरा हो गया था। और कुहू को ना अंधेरे से डर लगता है, जैसे ही अंधेरा होने लगता है वो बाहर तो रहने नहीं देती हम लोगों को। लेकिन पता नहीं इसको क्या हो गया था, कल बोल रही थी घर मत जाओ घूमो मम्मी यहीं घूमो, तो ज़बरदस्ती मुझे शाम का दिया दिखाना था, मैं इसको लेकर के घर आ गई। और जो उसी समय आने समय से इसने रोना शुरू किया, सो चुप ही नहीं हो रही थी, बस चलो बाहर चलो ऐसे ही कर रही थी। और फिर मैं ना ज़बरदस्ती इसको घर लेकर आई और फिर उसके बाद मैं जैसे तैसे करके इसको फिर सुला दी। मुझे लगा नहीं दिन में सोई नहीं है, तो इस वजह से ना कभी कभी होता है कि सोने के लिए जिद करती है, रोने लगती है, मतलब थोड़ी सी चिड़चिड़ी जैसी हो जाती है। तो मैंने सोचा था कि शायद वही है, तो फिर सो भी गई। उसके बाद बहुत लेट मैंने शाम का दिया भी दिखाया और फिर मैं लग गई थी बनाने के लिए खाना, क्योंकि हस्बैंड को मतलब आने वाले ही थे, साढ़े सात बजे वो मतलब उतर जाते, उसके बाद एक घंटा स्टेशन से आने में घर लगता है टाइम। तो मुझे लगा था साढ़े आठ बजे तक घर आ जाएंगे, तो मैं क्या कर ले रही हूँ खाना वगैरह बना करके और मैं मतलब ये हो जा रही हूँ, फ्री हो जा रही हूँ, ताकि आएंगे तो बाकी उनको जो काम होगा वो मैं उनका करूँगी। तो बस यही सब हो रहा था। और मैं जैसे आप लोगों ने देखा था ना, सब्जी मैं बना ही रही थी छोले, उतने ही देर में फिर ये ना उठ गई। उठी तो फिर मैं गई इसके पास कि चुप कराऊंगी, लेकिन फिर उस टाइम से भी इसने यही रट लगा रखा था कि नहीं मम्मी बाहर चलो घूमने, और चुप होने का तो नाम ही नहीं ले रही थी। इतनी ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रही थी, इतना रो रही थी ना, तो मुझे लगा कि चलो धीरे धीरे करके मैं इसको फुसलाने की कोशिश कर रही हूँ, चुप हो जाएगी। लेकिन पता नहीं इसको क्या हो गया था रात में, आंखें तो इसकी खुल ही नहीं रही थी, आंखें बंद है और रो रो कर इसने ना पूरा अपना गला जो है सुखा लिया था और आंख से आंसू ख़त्म हो गए इसके, लेकिन रोना बंद नहीं हुआ। मतलब एक डेढ़ घंटा तक जो ये रोती रही सो कंटिन्यू रोती रही और मैं बहुत परेशान हो गई। मैंने इसे प्यार से भी समझाने की कोशिश की, डांट भी रही थी, मैंने एक दो थप्पड़ लगाया भी कि शायद चुप हो जाए डर की वजह से, लेकिन ये चुप नहीं हुई। फिर मैं ना इसके पापा को कॉल की और मुझे बहुत रोना आने लगा कि अब मैं क्या करूं, कैसे चुप कराऊं, और रात का टाइम था, बहुत साउंड हो रहा था। तो फिर मैंने उनको कॉल किया तो उन्होंने बोला कि तुम ना उसको ना एक बार मतलब नज़र उतार दो उसका, हो सकता है बाहर में। जैसे मैंने उनसे बोला कि घर आने को नहीं खोज रही थी और मैं ले आई इसलिए करने लगी, तो उन उन्होंने मुझसे बोला कि वो रात में तो बाहर रहती नहीं है, अंधेरा तो उसको अच्छा नहीं लगता, डर लगता है अंधेरे से, तो तुम एक बार उसका नज़र उतार दो। तो फिर वही मुझसे अकेले हो भी नहीं पाता क्योंकि बहुत ज़्यादा रो रही थी। तो फिर मैंने आंटी को कॉल किया, आई आंटी, तो वही फिर इसका जाकर के हम लोगों ने नज़र उतारा। मतलब एक डेढ़ घंटे तक इतना रोई है ना कि मैं परेशान हो गई, मेरे दिमाग में कुछ भी नहीं आ रहा था, मुझे लग नहीं रहा था मैं क्या करूं, कैसे चुप कराऊं। सारी कोशिशें कर ली थी मैंने। फिर मम्मी को भी मैंने कॉल कर दिया, मम्मी को भी, मम्मी भी बहुत कोशिश की चुप कराने की, लेकिन नहीं हुई। तो फिर मैंने मम्मी से बोला, एक मेरी वहाँ पे दादी हैं जो कि थोड़ा बहुत नज़र वज़र का काम जो है कर देती है, तो मैंने बोला मम्मी जाओ उनके पास में और बोलो ऐसा। फिर मम्मी भी जल्दी से निकलने लगी थी वहाँ, और नज़र उतारने के मुझे लगता है दस मिनट बाद इसने ना एकदम अचानक से, इसके पापा भी तब तक आ गए थे क्योंकि वो भी बहुत परेशान हो गए थे, इसलिए बहुत जल्दी में आए। और आते ही मतलब वो आए आ, मतलब अंदर आए भी नहीं होंगे, बस तब पाँच मिनट दूर ही होंगे। उतने ही देर में ना इसका पता नहीं कहाँ चला गया आंसू, आंसू तो था नहीं मुंह में, अरे सॉरी आँख में, मतलब जो रो रही थी ना, जो आवाज़ निकाल रही थी, एकदम नॉर्मल हो गई, कुछ भी नहीं, लग ही नहीं रहा है कि इसको आ, मतलब अभी रोना धोना या इसका कुछ भी होगा, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। इतना अच्छे से बात करने लगी, टीवी देखने लगी, बहुत नॉर्मल हो गई। तो अब जाके मुझे थोड़ी सी जान मतलब राहत हुई। और तब तक हस्बैंड भी आ चुके थे, तो वो भी मुझे बोल रहे हैं कि इतना ज़्यादा परेशान नहीं हुआ करो, लेकिन फिर भी ना मैं जितना भी खुशी था ना उनको आने का, वो सब ख़त्म हो गया। और मैं इतनी परेशान हो गई थी ना, मुझे समझ नहीं आ रहा था इस तरह के कंडीशन यहाँ पे हो जाए तो क्या करें क्या नहीं करें, कुछ समझ में नहीं होता, क्योंकि यहाँ पे मैं अकेली हूँ और कोई है नहीं।
बताने वाला या फिर समझाने वाला कि क्या करना है क्या नहीं। तो इसी वजह से मैं ना आगे का कुछ शूट नहीं कर पाई। तो बस आज के ब्लॉग में यही सब रहा और कैसा लगा आप लोगों को ज़रूर बताइएगा। फ़िलहाल नॉर्मल है, सुबह ना रात में सोई है और सुबह उठी है मुझे लगता है कि नौ बजे, तो मैंने छोड़ दिया था क्योंकि रोई इतना ज़्यादा थी ना, उतना देर में तो बड़े लोग सुस्त हो जाएंगे, ये तो फिर भी बच्ची थी। तो बस आज के ब्लॉग के लिए फ्रेंड्स इतना ही। उम्मीद करती हूँ आज का भी ये ब्लॉग आप सभी को पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट में ज़रूर बताइएगा कैसा लगा आज का ब्लॉग। अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। चैनल पर नए होंगे आप लोग तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। चलिए मिलती हूँ आप सबसे नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।